नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है tech AKRAR चैनल पे। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताएंगे India post payment Bank में आपका अकाउंट है, आप चाहते हैं mobile banking activate करना, चाहे अपने मोबाइल बैंकिंग इस्तेमाल करना, तो आप अपने मोबाइल बैंकिंग को आपने एक्टिवेट नहीं कर पा रहे हैं। कैसे आपको mobile banking IPPB mobile banking को activate kaise करना है और पासवर्ड भूल गए हैं तो आपको इस वीडियो में आपको बताएंगे पासवर्ड आप फॉरगेट कैसे कर सकते हैं और आपके पास क्या-क्या होना चाहिए आपको, तो अभी आपने अपने मोबाइल बैंकिंग को आप activate कर पाएंगे और फॉरगेट कर पाएंगे। तो इस वीडियो पर बने रहिएगा और tech AKRAR चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, tech AKRAR चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करें और Bell icon को क्लिक करें, ऑल पर क्लिक करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और अपना प्यारा सा कमेंट ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो दोस्तों, आपको क्या करना होगा, India post payment Bank का जो भी आपने मोबाइल बैंकिंग को आपको डाउनलोड कर लेना होगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कि हमारे पास India post payment Bank का मोबाइल बैंकिंग हमने यहाँ पर सर्च करेंगे ippb। आप यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड कि आपके सामने यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस आ रहा है, इस पर आपको क्लिक करना होगा। तो हमने यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि हमने मोबाइल बैंकिंग का जो है आप पहले से एप्लीकेशन डाउनलोड कर लिया है। तो यहाँ पर ओपन का ऑप्शन आ रहा है, तो ओपन पर हम क्लिक कर देंगे। अब आप अभी डाउनलोड नहीं किए हैं तो इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, उसके बाद आपको ओपन करना होगा। तो ओपन जैसे करेंगे तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर पासवर्ड जैसे पहले आपने यहाँ पर बनाया था mobile banking India post payment Bank में activate किया था, तो पासवर्ड हमने भूल गए हैं। तो आपको क्या करना होगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे चार अंकों का एम पिन जो होता है, एम पिन भूल गए हैं तो आपको कैसे इसको मोबाइल बैंकिंग फिर दोबारा activate करेंगे और अपना पासवर्ड न्यू कैसे activate करेंगे। तो आपको क्या करना होगा, आप देख सकते हैं नीचे आपको यहाँ पर फॉरगेट का ऑप्शन आ रहा है, फॉरगेट एम पिन, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। तो जैसे यहाँ पर हम फॉरगेट एम पिन पर क्लिक करेंगे तो ओके का ऑप्शन आ रहा है, ओके पर आपको क्लिक कर देना होगा। अब यहाँ पर आपको समझने वाली बात है कि आप देख सकते हैं कि आपका India post payment Bank का जो भी आपने आपका अकाउंट नंबर है यहाँ पर एंटर कीजिएगा और आपका जो कस्टमर आईडी है यहाँ पर एंटर कीजिएगा, डेट ऑफ बर्थ आप देख सकते हैं डेट ऑफ बर्थ वही एंटर कीजिएगा, जो आपका आधार कार्ड से ओपन किए हैं वही एंटर कीजिएगा। अब जो मोबाइल नंबर है कि आप जो mobile number India post payment Bank में आपने register किया था ओपन करते समय, उसको यहाँ पे एंटर कीजिएगा। उस पर एक ओटीपी आएगा, तभी आप यहाँ पर activate कर पाएंगे मोबाइल बैंकिंग और फॉरगेट कर पाएंगे। तो आपको क्या करना होगा, हमने कई वीडियो में बताया है, जो अपना हम बता देते हैं कि मतलब ये मोबाइल नंबर अपना डाल देते हैं, सब कुछ अपना डाल देते हैं, तो ही आप भी लोग हमारे ही मोबाइल नंबर हमारा ही हर, हर चीज़ यूज कर देते हैं। तो ऐसा ना करें फ्रेंड, हमारे रिक्वेस्ट ये है कि अपना अपना ही जो भी आपका अकाउंट नंबर है आप वही एंटर करें, अपना customer ID, date of birth जो है, तभी आप ये mobile banking India post payment bank का activate कर पाएंगे। तो हमको क्या छुपाना है, हम अपना जो भी अपना अकाउंट नंबर है यहाँ पर एंटर कर देते हैं India post payment bank का। तो हमने यहाँ पर India post payment bank का मोबाइल जो अकाउंट नंबर है यहाँ पर अकाउंट नंबर एंटर कर देते हैं। अब जो आप, आप, आप लोगों को तो मालूम होगा हमारा अकाउंट नंबर जो भी का कस्टमर आईडी है, तो हमने बहुत वीडियो में बताया है। तो आप देख सकते हैं कि आपको जो कस्टमर आईडी यहाँ पर देना होगा। अब हमने यहाँ पर कस्टमर आईडी भर दिया है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं डेट ऑफ बर्थ का ऑप्शन आ रहा है। डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर कैलेंडर पर क्लिक करके सेलेक्ट करना होगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड कि आपका जो भी मंथ है यहाँ पे आप सेलेक्ट कीजिएगा। तो जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ का मंथ होगा उसको सेलेक्ट कीजिएगा और सब कुछ अपना जो भी है आपको यहाँ पर सेलेक्ट करके आपको तारीख पर क्लिक करना होगा। आप देख सकते हैं डेट ऑफ बर्थ हो गया। अब मोबाइल नंबर जो भी है हम अपना यहाँ पर एंटर कर देंगे। तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर यूज अपना मोबाइल नंबर सब कुछ अपना ही करेंगे, तभी हम मोबाइल नंबर activate कर पाएंगे। ये नहीं कि हम किसी को देख लिए मोबाइल बैंकिंग का जो भी है तो हम उसको इस्तेमाल करेंगे, ये कभी पॉसिबल नहीं हो सकता कि आप किसी के मोबाइल बैंकिंग चाहे किसी का जो भी है आप उसको नहीं इस्तेमाल कर सकते। जब तक वो मोबाइल नंबर से ओटीपी आप नहीं पाएंगे तब तक वो इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। तो हमारे मोबाइल पर जब भी हम मोबाइल खोलते हैं अपना, तो हमारे India post payment bank से मोबाइल बैंकिंग के ओटीपी आता रहता है। आप लोग ऐसे ही करते हैं तो आप हम बताते हैं जैसे कि आपने मोबाइल नंबर से ऐसे ऐसे activate करना है मोबाइल बैंकिंग, तो आप लोग हमारा ही हर चीज़ यूज कर लेते हैं, तो ऐसा ना करें। तो आप देख सकते हैं सब कुछ हमने यहाँ पर फिलअप कर दिया, अकाउंट नंबर, कस्टमर आईडी, अब डेट ऑफ बर्थ, ये मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर कर दिया। अब यहाँ पर देख सकते हैं नीचे फ्रेंड की आपको यहाँ पर दिख रहा है, यहाँ पर को आपको क्लिक करना होगा। register now, register पर आपको क्लिक करेंगे। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास जो भी register मोबाइल नंबर हमारे पास होना चाहिए, तभी हमारे पास जो ओटीपी आएगा तो हमको ओटीपी ज़रूरत पड़ेगा। तो हम यहाँ पर आपको देख सकते हैं, बताते हैं कि आपको यहाँ पर बता रहा है कि न्यू एम पिन 4 डिजिट का पिन आपको सेट करना होगा, यानी वही पिन यहाँ पर एंटर करना होगा और री, री एंटर यहाँ पर नीचे भी करना होगा। तो आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर जो भी अपने पिन रखना चाहते हैं, तो हम अपना जो भी पिन है यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। तो हम अपना जो भी पिन है यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं, री एंटर कर देते हैं। अब यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड कि आपको एम सेट एम पिन का ऑप्शन आ रहा है नीचे, तो हमने सेट एम पिन पर क्लिक कर देते हैं। अब आपके सामने यहाँ पर देख सकते हैं एक मोबाइल पर आपके ओटीपी आएगा 6 अंकों का, और उसके बाद ओटीपी को एंटर कर देना होगा।
तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने ओटीपी यहाँ पर एंटर करेंगे तो रिडायरेक्ट सबमिट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर सब कुछ आपके सामने हो रहा है, लाइव प्रूफ करके दिखा रहे हैं। मोबाइल बैंकिंग आप देख सकते हैं, registration सक्सेसफुली इंजॉय बैंकिंग। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पर mobile banking activate कर लिया है। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन आ रहा है। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको हमने India post payment bank के मोबाइल के बैंकिंग के तरफ से आ चुका है, मैसेज भी आ चुका है, डियर कस्टमर आपका जो भी है mobile banking आपका एक्टिव हो चुका है। तो हमने यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करेंगे। जो भी हमने यहाँ पर एम पिन बनाया है, जैसे कि हमने एम पिन जो बनाया है, पासवर्ड जो भी आपने बनाया है चार अंकों का, यहाँ पर एंटर कीजिएगा। तो हमने यहाँ पर एंटर करेंगे वही पिन। अब हमारे सामने यहाँ पर देख सकते हैं हमारे कस्टमर का जो भी कस्टमर जो भी होगा, मोबाइल का जो भी आप देख सकते हैं, सब कुछ आपको यहाँ पर दिखेगा। कस्टमर का जो भी डिटेल है यहाँ पर, यहाँ पर पैसा दिखेगा, जो भी है अकाउंट में पैसा है, और जो कस्टमर का जो अकाउंट नंबर है यहाँ पर दिखेगा, चार अंकों का, लास्ट चार अंक दिखेगा। अब यहाँ से स्टेटमेंट आप देख सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पर अकाउंट नंबर दिख रहा है, बैलेंस दिख रहा है, अब कस्टमर का नेम दिख रहा है यहाँ पर। अब यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करके आप यूपीआई आईडी अपना देखना चाहते हैं, थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे तो आपको यूपीआई आईडी आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड मिनी, अब देख सकते हैं view statement, money transfer. Money transfer आप अभी तक केवाईसी नहीं करवाए होंगे तो हमने एक वीडियो बनाया है कि मनी ट्रांसफ़र प्रॉब्लम हो रहा है कि जब तक आप केवाईसी नहीं कराएंगे तो किसी को पैसा आप ट्रांसफ़र नहीं कर पाएंगे। तो आपको हमें आप देख सकते हैं यहाँ से बिल पे कर सकते हैं, रिचार्ज कर सकते हैं, रिचार्ज करने पर वीडियो बनाया है, केवाईसी कैसे कराना है उस पर भी वीडियो बनाया है। आप देख सकते हैं हमारे चैनल पर प्ले लिस्ट है India post payment bank का, उस पर विजिट करके आप देख सकते हैं केवाईसी कैसे कराना है, मिस कॉल करके अपना बैलेंस कैसे चेक करना है, सब कुछ के बारे में हम बतने, हमने बताया है। और ईमेल आईडी अपडेट कैसे करना है, चेंज कैसे करना है, सब कुछ बताए हैं। तो I hope कि आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले ठीक है, बाय।